adipurush 16 जून को प्रदर्शित होने जा रही है। हाल ही में इसका दूसरा ट्रेलर जारी किया गया है, जिसे देखने के बाद ये कहा जा रहा है कि इस वर्ष एक और ब्लॉकबस्टर फिल्म आ गई है। दर्शकों ने ट्रेलर को हाथों हाथ लिया है। प्रमोशन जोर शोर से शुरू हुआ है। अब इस फिल्म के निर्माताओं ने रिलीज से पहले एक बड़ी घोषणा की है। मेकर्स ने कहा कि adipurush की स्क्रीनिंग के दौरान हर थिएटर में एक सीट भगवान hanuman के लिए खाली छोड़ी जाएगी, क्योंकि जहां रामकथा होती है वहां hanuman मौजूद रहते हैं। मेकर्स ने यह फैसला लोगों की आस्था को देखते हुए लिया है। ओम राउत निर्देशित यह फिल्म देशभर के थिएटर्स में 16 जून को रिलीज होगी। फिल्म में भगवान hanuman का किरदार मराठी एक्टर देवदत्त नागे निभा रहे हैं। इस फिल्म में कृति और प्रभास पहली बार साथ नजर आएंगे। मंगलवार को फिल्म की टीम की ओर से एक बयान जारी किया गया है। इस बयान में कहा गया कि जहां भी रामायण का पाठ किया जाता है, वहां भगवान hanuman की उपस्थिति होती है। इसी विश्वास के साथ adipurush की स्क्रीनिंग करने वाले हर थिएटर में भगवान hanuman के लिए एक सीट खाली रखी जाएगी। ये फिल्म पांच भाषाओं में रिलीज होगी। सोशल मीडिया पर मेकर्स के इस फैसले की तारीफ की जा रही है। वहीं कई लोग इसे फिल्म प्रमोशन के तौर पर देख रहे हैं। adipurush hindi, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ समेत पांच भाषाओं में रिलीज होने जा रही है। गौरतलब है कि इससे पहले निर्माताओं ने पिछले साल दशहरा के मौके पर अयोध्या में adipurush का भव्य टीजर लॉन्च किया था, जिसे दर्शकों से बहुत खराब रिस्पॉन्स मिला था। किरदारों के खराब लुक और वीएफएक्स के चलते फिल्म का बहुत मजाक बनाया गया था। इतना ही नहीं, मेकर्स पर धार्मिक भावनाएं आहत करने के आरोप भी लगे थे और इसे बैन करने की भी मांग की गई थी। हालांकि छठे महीने मई में रिलीज हुए फिल्म के नए ट्रेलर से मेकर्स ने सभी विवादित सीन हटा लिए थे। वीएफएक्स को भी पहले से काफी बेहतर बनाया गया। अगर हम बात करें adipurush फिल्म के बजट की, तो बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के अनुसार adipurush का कुल बजट 500 करोड़ रुपए है, जिसमें 250 करोड़ तो सिर्फ वीएफएक्स में लगा है। इस फिल्म ने थिएटर में रिलीज होने से पहले ही 432 करोड़ रुपए का कारोबार कर लिया है, यानी कि फिल्म ने कुल बजट का पिचासी प्रतिशत हिस्सा रिकवर कर लिया है। ये फिल्म सिनेमाघरों में 16 जून 2023 को रिलीज हो रही है। दोस्तों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम आपके लिए ऐसे ही इंफॉर्मेशनल वीडियो हर रोज अपलोड करते हैं। हम इस वीडियो पर 500 लाइक का टारगेट रखते हैं।